Guys welcome back to my channel Smartiee zone. So guys RBI की तरफ से कुछ यहाँ पर वैकेंसी रिलीज़ की गई है जिसमें कि ग्रेड बी की भी पोस्ट है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर notification को देखते हैं, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर फिल होगा फॉर्म, वो आप यहाँ पर देख लो, जो डेट दिया गया पंद्रह जनवरी से लेकर चार फरवरी तक, ठीक है, ये आपका लास्ट डेट है। और यहाँ पर एग्जामिनेशन का जो डेट होने वाला है, यहाँ पर एक एग्ज़ाम भी होगा, वो आपका यहाँ पर छः मार्च दो हज़ार बाईस को लिया जाएगा। अब हम बात करें कौन कौन से पोस्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसी आई है, तो legal officer in grade B की पोस्ट आई है, एक पोस्ट है इसमें देख सकते हो यहाँ पर रिजर्व की, और एक पोस्ट है इसमें ओबीसी की, टोटल दो पोस्ट है, ठीक है। अब मैनेजर की छः पोस्ट आई है, और जो आपका टेक्निकल इलेक्ट्रिकल जो मैनेजर है उसकी यहाँ पर तीन पोस्ट आई है। और जो आपका यहाँ पर, जो आपका यहाँ पर लाइब्रेरी प्रोफेशनल्स है उसके लिए भी यहाँ पर एक पोस्ट आई है जो कि ग्रेड बी में है, ए में है, ठीक है। आगे हम चलें तो आगे जो आपका पोस्ट का नाम है आर्किटेक्ट इन ग्रेड ए, वो आपका एक पोस्ट है। और फिर आपका यहाँ पर जो पोस्ट है क्यूरेटर की पोस्ट है एक, ठीक है। तो ये आपका टोटल यहाँ पर पोस्ट नेम है और वैकेंसीज टेबल है जो कि आप देख सकते हो। ओके, तो आगे बढ़े तो आगे आपका यहाँ पर कुछ डिटेल इसका दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर पोस्ट का नाम दे दिया गया है, पोस्ट का नाम ऊपर भी दिया गया है और वैकेंसी टेबल में भी दिया गया है। अब यहाँ पर एलिजिबिलिटी देख लेते हैं, तो एलिजिबिलिटी में सबसे पहले जो है आपका वो लीगल ऑफिसर का जो है वो यहाँ पर दिया गया है। तो लीगल ऑफिसर का देखते हैं यहाँ पर क्या क्या एलिजिबिलिटी रहेगा ग्रेड बी का जो होगा। तो इसमें बैचलर्स डिग्री यहाँ पर एलिजिबल है, ठीक है। जो भी यहाँ पर बैचलर्स डिग्री कर रखे हैं वो यहाँ पर एलिजिबल है, फिफ्टी परसेंट उनके स्कोर होने चाहिए, ठीक है। ये मिनिमम यहाँ पर परसेंटेज रखा गया है। बाकी जो एस सी एस टी है वो फोर्टी फाइव परसेंट भी अगर बैचलर्स डिग्री में ला रखे हैं परसेंटेज तो बिल्कुल यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आपका डिज़ायरेबल है, अगर आपने बैचलर्स डिग्री इन लॉ किया है तो सिक्सटी परसेंट आपका एग्रीगेट होना चाहिए, ये डिज़ायरेबल है। अगर नहीं भी है तो फिर भी आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो। आगे एक्सपीरियंस की बात करें तो एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा गया है, एटलीस्ट टू ईयर एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए, ठीक है। टू ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए, एडवोकेट लीगल कंसल्टेंट होने चाहिए, ठीक है। ये सारे फील्ड में आपके यहाँ पर जो एक्सपीरियंस है वो होने चाहिए, ठीक। तो लगभग यहाँ पर टू ईयर एक्सपीरियंस मांगा गया है और एक्सपीरियंस जो होगा वो इस डेट तक होना चाहिए, तो आपका एक्सपीरियंस क्या होगा, वैलिड होगा। Age Limit की बात करें इक्कीस साल आपका मिनिमम है, बत्तीस साल के भी हो फिर भी आप यहाँ पर फॉर्म को भर सकते हो। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन में आपका पेपर वन होगा और पेपर टू होगा, टोटल दो सौ नब्बे नंबर का एग्ज़ाम होगा। पेपर वन जो होगा वो थ्री आवर्स का होगा, पेपर टू जो होगा वो थ्री आवर्स का होगा, दोनों थ्री थ्री आवर्स के, यानी कि छः घंटा का एग्ज़ाम है। और हम बात करें तो पेपर वन में जनरल नॉलेज ऑफ लॉ रहेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगी, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव टाइप भी रहेगी जो कि आपकी डेढ़ सौ नंबर की रहेगी। ओके, आगे हम चलें तो नहीं, 120 का डिस्क्रिप्टिव रहेगा और 30 का ऑब्जेक्टिव रहेगा, टोटल 150 का रहेगा पेपर वन आपका। ओके, इंग्लिश की आपकी यहाँ पर जो एग्ज़ाम होगी वो डिस्क्रिप्टिव होगी, 100 नंबर का रहेगा और टोटल जो होगा वो आपका यहाँ पर कितना होगा, वो आपका टोटल हो जाएगा 290 का। देखो 30 नंबर का आपका objective type general knowledge of law का, डिस्क्रिप्टिव का 120 हो गया और 100 आपका हो गया इंग्लिश का और इंटरव्यू का 40 हो गया, ओवरऑल आपका हो गया 290। ठीक है, ये 290 का आपका ओवरऑल एग्ज़ाम लिया जाएगा, इंटरव्यू भी यहाँ पर होना है। ओके, तो ये आपका हो गया लीगल ऑफिसर ग्रेड बी का पोस्ट जो है, उसके लिए यहाँ पर मैंने आपको क्वालिफिकेशन और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन बता दी है। आगे चले तो आगे आपका यहाँ पर मैनेजर की जो पोस्ट है टेक्निकल सिविल की, उसकी यहाँ पर क्वालिफिकेशन दी गई है। इसेंशियल में आप देख सकते हो 60% आपके यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री होना चाहिए, तो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हो। एक्सपीरियंस की बात करें, थ्री ईयर एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, और आफ्टर ग्रेजुएशन थ्री ईयर होना चाहिए। तो यानी कि जो असिस्टेंट इंजीनियर है उसके यहाँ पर थ्री ईयर एक्सपीरियंस अगर आपकी है तो बिल्कुल आप यहाँ पर फॉर्म को भर सकते हो। और लगभग यहाँ पर आप अगर हम देखें यहाँ पर तो जो इसका एग्जामिनेशन पैटर्न दिया गया है वो यहाँ पर कितने का है, 235 नंबर का एग्जामिनेशन पैटर्न। Age limit की बात करें 21 साल मिनिमम है और 35 साल आपका मैक्सिमम Age Limit दिया गया है। और पेपर वन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा जो कि 100 नंबर का होगा, पेपर टू आपका भी डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा जो कि 100 नंबर का होगा। थ्री आवर्स आपको पेपर टू के लिए जाएंगे और वन आवर्स आपको पेपर वन के लिए दिए जाएंगे, ठीक है। और टोटल हम बात करें तो इंटरव्यू भी यहाँ पर है, टोटल आपका 235 नंबर का एग्ज़ाम ये होने वाला है। ओके, तो ये आपका यहाँ पर मैनेजर जो सिविल ब्रांच के लिए है वो है। अब नीचे देखें तो मैनेजर इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए जो दिया गया उसके बारे में देख लेते हैं। तो क्वालिफिकेशन सेम है, 60% यहाँ पर रिक्वायर्ड है परसेंटेज, लेकिन यहाँ पर क्या है ब्रांच चेंज है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर जो भी है उनके लिए ये यहाँ पर निकाला गया है। एक्सपीरियंस यहाँ पर भी थ्री इयर्स रिक्वायर्ड है और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन भी बिल्कुल आपका सेम है, ठीक है। बस यहाँ पर क्या है ब्रांच आपका चेंज है जो कि इलेक्ट्रिकल ब्रांच यहाँ पर होने चाहिए। नेक्स्ट जो आप यहाँ पर आपका जो असिस्टेंट लाइब्रेरी का पोस्ट है उसके लिए यहाँ पर दिया गया लाइब्रेरियन का जो पोस्ट है, जिसमें कि आप देख सकते हो bachelors degree arts and commerce में होना चाहिए, साइंस में है तो बिल्कुल आप एलिजिबल हो। Master degree in library science है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हो, ठीक है। एक्सपीरियंस यहाँ पर थ्री इयर्स रिक्वायर्ड है। और अगर हम बात करें Age Limit की तो 21 से 30 साल यहाँ पर Age Limit आपका रखा गया है। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर इंटरव्यू होना है आपका, और इंटरव्यू जो होगा वो यहाँ पर सौ नंबर का होने वाला है, ठीक है। तो ये जो सिलेक्शन होने वाला है वो आपका इंटरव्यू के द्वारा होने वाला है। तो ज़्यादा यहाँ पर कुछ सिलेक्शन प्रोसेस में दिया नहीं गया, सिर्फ इंटरव्यू सौ नंबर का आपका होना है। आर्किटेक्ट का जो पोस्ट है उसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपकी बैचलर्स डिग्री रिक्वायर्ड है इन आर्किटेक्चर।
from reputed university, ठीक है। सिक्सटी परसेंट यहाँ पर आपकी स्कोर होनी चाहिए, ठीक है। और जो डिज़ायरेबल है वो यहाँ पर at least second class post graduation degree आपके पास होना चाहिए, ठीक है। ये डिज़ायरेबल है, कोई यहाँ पर नेसेसरी नहीं है। और Age Limit इक्कीस से तीस साल रखा गया है। और स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो इसकी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन लगभग यहाँ पर तीन सौ नंबर की होगी। सिलेक्शन प्रोसेस आपका यहाँ पर तीन सौ नंबर में होगा, ठीक है। तो तीन सौ नंबर में यहाँ पर आपकी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर वन सौ नंबर की होगी, जो कि यहाँ पर टोटल फोर्टी फाइव मिनट्स का होना है। पचास क्वेश्चन रहेंगे। और पेपर टू आपका इंग्लिश होगा, जो कि यहाँ पर चार क्वेश्चन रहेंगे, सेवेंटी फाइव मिनट्स का होगा, सौ नंबर का रहेगा, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव पेपर आपका होने वाला है, जो कि साठ मिनट का रहेगा, फिफ्टी मार्क्स के रहेंगे और यहाँ पर चार क्वेश्चन इससे दिए जाएंगे। ओवरऑल आपका एक सौ अस्सी मिनट का एग्जाम होगा, जिसमें कि दो सौ पचास नंबर के होंगे और यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हो लगभग अट्ठावन क्वेश्चन रहेंगे। फिर ऊपर से आपका यहाँ पर पचास नंबर का इंटरव्यू लिया जाएगा, यानी कि तीन सौ नंबर का टोटल एग्ज़ाम ये आपका कंडक्ट होने वाला है गाइज। फिर जो आपका क्यूरेटर का पोस्ट है उसमें बात करें तो यहाँ पर Age Limit जो दिया गया पच्चीस से पचास साल के बीच रहना चाहिए। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर सेकेंड जो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है उसमें second post graduation with at least fifty five percent marks from recognise university होनी चाहिए, ठीक है। मतलब लगभग यहाँ पर fifty five percent second class post graduation degree में आपकी होनी, और इसमें ऑल्सो फाइव ईयर का आपका एक्सपीरियंस ही मांगा गया है, ठीक। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन इंटरव्यू होगा सौ नंबर का बस, और कुछ यहाँ पर नहीं कराया गया है। तो ये आपका यहाँ पर कंप्लीट जानकारी है इसके रिगार्डिंग, जो कि आपकी निकाली गई है फॉर्म यहाँ पर आरबीआई की तरफ से। सौ आपका यहाँ पर अमाउंट रखा गया है एप्लीकेशन फ़ीस, एससी एसटी वालों के लिए छः सौ आपका जनरल ओबीसी वालों के लिए यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। तो ये इसकी कंप्लीट जानकारी दी गई थी, जिसमें कि मैंने आपको सब कुछ डिटेल में बता दिया है गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care guys.